दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं टॉप 26 GK के ऐसे MCQs जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 26 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है इस क्लास का टाइम। टाइम है रात में 9 बजे, Only Top Study YouTube channel पर रेगुलर वीडियो आती है, हर रोज़ नए क्वेश्चंस होते हैं। तो ये टाइम और चैनल दोनों नोट कर लीजिए और एक भी दिन की वीडियो को मिस मत करिए। इसमें बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन मैं आपको डेली बेसिस पर कवर कराता हूँ, एक भी दिन की छुट्टी नहीं होती है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? और इसमें एक और बहुत बढ़िया बात यह है कि आप लोगों को कुछ सेकंड का समय दिया जाएगा हर एक क्वेश्चन में, ताकि आप उस क्वेश्चन का आंसर तब तक कमेंट बॉक्स में बता सकें। ठीक है, चलिए तो आंसर बताइए, सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? सही आंसर रहेगा CO2, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा पहले क्वेश्चन का सही आंसर। दूसरा क्वेश्चन है, विजयनगर राज्य की राजधानी कहाँ थी? विजयनगर राज्य की राजधानी कहाँ थी? दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर रहेगा हम्पी। कहाँ पर? हम्पी, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार किसने किया था? गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार दोस्तों किसने किया था? तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सी बी देसाई ने। तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर फोर है, जंग लगने पर लोहे का भार क्या होगा? जंग लगने पर दोस्तों लोहे का भार क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? जंग लगने पर लोहे का भार होगा, यानी कि बढ़ेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर बी हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है, फेफड़ों यानी कि लंग्स को ढकने वाला आवरण क्या कहलाता है? सही आंसर रहेगा प्लूरा, प्लो, प्लूरा बोलते हैं इसको, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, आप हमारी Master PDF को ले सकते हैं मात्र एक सौ सत्तर रुपये के अंदर, जिसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। Master PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। छठा क्वेश्चन है, अनुवांशिक यूनिट अर्थात जिन होते हैं।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गुणसूत्रों में। ठीक है, छठे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? गुणसूत्रों में, तो बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, जिला न्यायाधीश किसके नियंत्रण के अधीन होता है? जिला न्यायाधीश किसके नियंत्रण के अधीन होता है दोस्तों? सातवां क्वेश्चन, सातवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा उच्च न्यायालय के अधीन होता है। ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर आठ है, किसके देश में सूरज सबसे पहले डूबता है? किस, सॉरी, किस देश में सूरज सबसे पहले डूबता है? आठवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? तो सही उत्तर रहेगा दोस्तों न्यूजीलैंड में। ठीक है, सी राइट आंसर रहेगा। न्यूजीलैंड में सूरज सबसे पहले डूबता है, मतलब डूबता हुआ दिखाई देता है। नौवां क्वेश्चन है, पानी से भरे गिलास में बर्फ का एक टुकड़ा तैर रहा है, टुकड़े का पूरा पिघल जाने पर गिलास में पानी का तल क्या होगा? <clears throat> नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अपरिवर्तित रहता है दोस्तों। ठीक है भाई, गिलास के अंदर अगर पानी भरा हुआ है और उसमें एक टुकड़ा तैर रहा है तो वो पानी के समतल में तैर रहा है, यानी कि उसने अपना जितना उसको एरिया चाहिए था वो उसने कवर कर लिया। ठीक है, अभी ये नहीं कि ये इसके ऊपर तैर रहा है और जैसे ये, अ, पिघलेगा तो इसका पानी का वो बढ़ेगा, एरिया बढ़ेगा, तो ऐसा नहीं होगा। ठीक है, तो राइट आंसर सी रहेगा। दसवां क्वेश्चन है, सरकारी संपत्ति को नष्ट न करना क्या है? तो देखिए सरकारी संपत्ति को नष्ट न करना क्या है? नागरिक कर्तव्य है हमारा। ठीक है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, खाने के सोडे का रासायनिक नाम क्या है? खाने के सोडे का रासायनिक नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है जी, राइट आंसर ए हो जाएगा। कौन सा एक जीवित जीवाश्म लिविंग फॉसिल कहलाता है? राइट आंसर रहेगा जिंकगो, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तेरहवां क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? सेशन आपको अच्छा लग रहा है प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए <clears throat> सॉरी अपने सभी दोस्तों के साथ में। और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, देखिए रात में नौ बजे बिल्कुल फिक्स टाइम है Only Top Study का, आप चाहे कभी भी देख लेना, नौ बजे आपको वीडियो मिलेगी। आपको बस दस मिनट निकाल के ये देखनी है और कुछ नहीं करना है, पूरे दिन की GK आपकी कंप्लीट हो जाएगी। थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजा राम मोहन रॉय, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। आप इस वीडियो को या तो सोते टाइम देख लो या खाना खाते टाइम देख लो, बस दस मिनट का टाइम निकाल लो। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं?
राइट आंसर रहेगा इंडोकार्पन को, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 14 का सही उत्तर। सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे? सुभाष चंद्र बोस के पिता थे दोस्तों Janaki Nath Bose. Right answer B हो जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सोलहवां क्वेश्चन है, तमिल रामायण अथवा राम रामअवतार की रचना किसने की? सही आंसर रहेगा कंबन ने। ठीक है, सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा भाई। निम्नलिखित में से किस किरण की आयन क्षमता सबसे अधिक होती है? दोस्तों 17 क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अल्फा किरणों की, यानी कि A is the right answer. अट्ठारहवां क्वेश्चन है, अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की? अल्फा और बीटा किरणों की खोज दोस्तों किसने की थी? राइट आंसर रहेगा रदरफोर्ड ने। किसने? रदरफोर्ड ने। अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई? ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एस चंद्रशेखरन ने, यानी कि उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। पेंसिल में प्रयुक्त काली सीसा यानी कि ब्लैक लेड है। बीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ग्रेफाइट, यानी कि सी यहाँ पर राइट आंसर रहेगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। पृथ्वी गोल है, यह सबसे पहले किसने कहा था? पृथ्वी गोल है, यह सबसे पहले दोस्तों किसने कहा था? सही आंसर रहेगा अरस्तु ने। ठीक है, इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी। बाईसवां क्वेश्चन है, अदरक होता है रूपांतरित, अदरक होता है रूपांतरित तना, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन है, विश्व में सबसे बड़ा और सबसे बड़ा स्तनधारी कौन सा है? तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नीली व्हेल, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा तेईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर।
राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है? सही आंसर रहेगा 29 अगस्त को, यानी कि ए यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। किस पक्षी की आंखें सबसे तेज होती है? किस पक्षी की आंखें दोस्तों सबसे तेज होती है? 25वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बाज की, ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा 25वें का सही आंसर। मोकासा क्या है? मोकासा दोस्तों जागीर है, ठीक है, यानी कि 26वें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। अब देखिए 26 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं, कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है? जंग लगने पर लोहे का भार क्या होता है, ये आप लोगों के लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक Master PDF को नहीं लिया है तो एक सौ सत्तर रुपये की PDF है जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिल रहे हैं, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। Master PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको पसंद आए तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।